हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम देख रहे हैं पाइथन में किस प्रकार से हम लोग जी यू आई एप्लीकेशन बना सकते हैं with the help of Tkinter, ठीक है, या फिर हम इसको किंटर भी बोल सकते हैं, T K I N T E R. तो इससे प्रीवियस ट्यूटोरियल में हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार से हम लोग विंडो फॉर्म बना सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखे कि विंडो फॉर्म में लेबल कैसे बना सकते हैं, और आज हम लोग देखने वाले हैं कि अगर हम लोगों को टेक्स्ट बॉक्स चाहिए विंडो फॉर्म में हमारा, तो वो हम लोग कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को क्या करना होगा, हम लोगों को यहाँ पे tkinter को इंपोर्ट करवाना होगा और यहाँ पे इसका मैं एक छोटा सा नाम दे देता हूँ टीके। उसके बाद में क्या देख क्या करना होगा, हम लोगों को विंडो फॉर्म क्रिएट करना है एक हम लोगों को। तो यहाँ पे एक वेरिएबल लेना होगा और फिर टी के डॉट यहाँ पे capital T K bracket open close, मतलब टी कैपिटल होगा के स्मॉल होगा। उसके बाद में फिर इसको हम लोगों को लूप मेन लूप में का यूज़ करना होगा, जो हमारा एक्चुअली में एक ऑब्जेक्ट बना है, ऑब्जेक्ट बना है, तो यहाँ पे object name dot main loop वाला फंक्शन हम लोग कॉल करेंगे, ठीक है। अब अगर इसको मैं कंपाइल करके दिखाऊं तो आपको एक विंडो फॉर्म दिखेगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं दिखेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या देखे थे कि अगर इस इस विंडो फॉर्म का अगर कुछ टाइटल देना चाहते हैं तो हम लोग टाइटल भी दे सकते हैं, ठीक है। बट मैं अभी टाइटल वगैरह नहीं दे रहा हूँ क्योंकि वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। मैं सिंपल यहाँ पे आपको टेक्स्ट बॉक्स किस प्रकार से हम लोग डाल सकते हैं वो मैं दिखाना चाहता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक वेरिएबल ले ले रहा हूँ। यहाँ वेरिएबल जो है उसका नाम मैं रख रहा हूँ textbox, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, टीके डॉट, यहाँ पे हम लोग को लिखना होगा टेक्स्ट बॉक्स के लिए हम लोगों को लिखना पड़ता है एंट्री, फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज, ठीक है। उसके बाद में अब जिस विंडो फॉर्म में हम डालना चाहते हैं उस विंडो फॉर्म का नाम यहाँ देंगे, फिर कॉमा, उसके बाद में फिर यहाँ पे आप कलर वगैरह देना चाहते तो दे सकते हैं, बट अगर हम सिर्फ इतना ही करें तो एक टेक्स्ट बॉक्स हम लोगों को मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, नहीं अभी मिलेगा नहीं क्योंकि इसको हम लोग प्लेस नहीं करवाया है। तो यहाँ पे मैं प्लेस करवा देता हूँ टेक्स्ट बॉक्स डॉट, और उसके बाद हम लोग प्लेस फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। मैं आप लोगों को प्लेस, ग्रीड और पेक ये तीनों फंक्शन का यूज़ बताया था। अभी यहाँ पे x जो रहेगा वो मैं टेन दे देता हूँ और यहाँ पे y जो रहेगा वो भी मैं टेन दे देता हूँ। और उसके बाद अभी मैं इसको कंपाइल करूँगा तो देखिए एक विंडो फॉर्म अवेलेबल होगा विथ टेक्स्ट बॉक्स। मैं इसको कंपाइल कर रहा हूँ।
तो देखिए एक विंडो फॉर्म यहाँ पे आया और इसमें देखिए ये आपका टेक्स्ट बॉक्स भी है, ठीक है। अब अगर इस विंडो फॉर्म में हम लोग कलर वगैरह करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं बीजी कलर लिखूं और यहाँ मैं अगर लिख दूँ B L U E blue, और उसके बाद अगर मैं आप लोगों को कंपाइल करके दिखाऊं, देखिए अब इस टेक्स्ट बॉक्स का कलर क्या हो गया है, ब्लू हो गया है। और टेक्स्ट का कलर अभी यहाँ पे क्या आ रहा है, ब्लैक ही आ रहा है। तो टेक्स्ट का कलर भी हम लोग चेंज कर सकते हैं। उसके लिए हम लोगों को एफ जी लिखना होगा और एफ जी के बाद अगर मैं यहाँ पे वाइट लिख दूँ और then अगर मैं इसको फिर से कंपाइल करूँ और आप लोगों को यहाँ पे अगर मैं दिखाऊँ तो देखिए अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे टेक्स्ट का कलर जो है ये आपका वाइट हो गया है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि थोड़ा बहुत अफेक्ट हम लोग और भी दे सकते हैं, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे B D equal to five लिख दूँ, अभी जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स होगा वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए ऐसे दिखेगा हमारा टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है। फिर फंट यूज़ कर सकते हैं हम लोग इसमें भी, है ना। बट इतना इतना में तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि टेक्स्ट बॉक्स हम लोग कैसे बनाते हैं, ठीक है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मेरा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए तो प्लीज़ बेल आइकन पे भी क्लिक करना मत भूलिए।